हेलो गाइज, मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों के पास कुछ क्वेरी आ रहा था, जिसमें कि पहला क्वेरी आप लोग के पास आ रहा था कि Auto Upgradation में क्या करना है, ठीक है, यस करना है या नो करना है। तो देखिए मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि यस उन्हीं लोगों को करना है जिन लोगों को ये मतलब कॉलेज चेंज कराना चाहते हैं। और जो कॉलेज चेंज कराना चाहते हैं, जैसे देखिए Auto Upgradation का क्या मतलब है कि आपने कोई दस नंबर का आपको कॉलेज अलॉट कर दिया गया, ठीक है, तो दस नंबर वाले कॉलेज आपको मिले हुए हैं, लेकिन आप चाहते हैं, आपको उम्मीद है कि नौ नंबर, आठ नंबर, सात नंबर वाले कॉलेज आपको मिल सकता था, ठीक है, और आपको वहाँ विश्वास है कि आपको वो कॉलेज आपको मिल ही जाएंगे, तभी आपको Auto Upgradation करना पड़ेगा। अगर नहीं करते हो तो आपका जो कॉलेज है वो आपका सेम वही कॉलेज में रहेगा और उसी कॉलेज में आपको क्या करना पड़ेगा, एडमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है। और जो लोग Auto Upgradation कर रहे हैं, मतलब कि जो लोग यस कर दिए या नो कर दिए, ठीक है, तो उन लोगों का जो रिपोर्टिंग एक सेंटर बनाया गया, उस सेंटर पे आपको जा सभी लोगों को, मतलब जो यस करेंगे वो भी और जो नो करेंगे वो भी, सभी लोगों को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर जा करके रिपोर्टिंग करना पड़ेगा और इसमें आपको डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद से देखिए Auto Upgradation करने पे आपको क्या दिक्कत आएगा कि जो लोग यस करते हो, क्या करने के जो लोग यस कर रहे होंगे तो उन लोगों को ये दिक्कत आएगी क्या उन लोगों का रिपोर्टिंग कराना है। तो देखिए उन लोगों को भी हंड्रेड परसेंट रिपोर्टिंग कराना है। यहाँ में मैंने बता दिया कि सभी लोगों को रिपोर्टिंग कराना है। उसके बाद से देखिए सेकंड मतलब उन लोगों का एक और कॉलेज मिलेगा, तो मैंने अभी बोला कि उन लोगों को क्या करना पड़ेगा, वेट करना पड़ेगा सेकंड अलॉटमेंट लिस्ट के लिए, ठीक है। यानी कि सेकंड अलॉटमेंट लिस्ट एक और जारी होगा जिसमें कि आप लोगों को सेकंड वाले पे, अ, जिन लोगों का अपग्रेड होगा, ऑटो अपग्रेड होगा, उसको स-, दोबारा से एक और कॉलेज मिलेगा, उस कॉलेज में जा कर के आपको एडमिशन कराना पड़ेगा, ठीक है। और डॉक्यूमेंट वेरीफाई अभी जो सेंटर आपको बताया जाएगा उसमें जा कर के आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, मतलब डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये ऑटो अपग्रेड में आप सबसे पहले आप अपना देख लेना कि आपको यस करना चाहते हो या नो करना चाहते हो। मैं ज़्यादातर लोगों को सजेस्ट करूँगा कि आपको जो कॉलेज मिल गया है वो कॉलेज आप चूज कर किए हैं उसी के अनुसार आपको मिला है, ठीक है। सब कोई भी यूनिवर्सिटी होगा, कोई भी आपको कॉलेज मिलेगा, सबका जो, अ, मतलब ड-, मतलब कि आप लोगों को जो है सर्टिफिकेट मिलेगा वो एक ही यू ही देगा, ठीक है। तो सबका उतना ही वैल्यू रहेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कोई सा भी कॉलेज मिला है आप वहाँ जा कर के पढ़िए, ठीक है। और मैं चाहूँगा कि आप लोग सभी लोग नो करिए, ठीक है, नो कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद से अपना लिस्ट जा, जा मतलब कॉलेज जो आप लोग अलॉट किया गया वहाँ पे जा कर के आप एडमिशन करिए, डॉक्यूमेंट वेरीफाई करिए और आगे की पढ़ाई को कंटिन्यू करिए, ठीक है। I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा।